Look Back in Anger, उन्नीस सौ छप्पन। John Osborne द्वारा लिखित एक यथार्थवादी नाटक है। यह कामकाजी मूल, Jimmy Porter और उनकी समान रूप से सक्षम पर मध्यम वर्गीय पत्नी Alison के एक बुद्धिमान और शिक्षित लेकिन निराश युवा युवक के जीवन और वैवाहिक संघर्ष पर केंद्रित है। सहायक पात्रों में क्लिफ लीवाइज, एक मिलनसार वेल्श लॉगर शामिल हैं, जो शांति बनाए रखने का प्रयास करते हैं, और हेलेना चार्ल्स, Alison के स्नेबिश मित्र। क्रोध सारांश में वापस देखें। पीछे देखो गुस्से में Jimmy Porter और Alison पॉटर के अटारी फ्लैट अपार्टमेंट में शुरू होता है। सेटिंग मध्य 1950 के छोटे शहर इंग्लैंड में है। जिमी और Alison एक युवा श्रमिक वर्ग क्लिफ लुइस के साथ अपना अपार्टमेंट साझा करते हैं, जो जिमी के साथ सबसे अच्छे दोस्त हैं। क्लिफ और जिमी दोनों एक मजदूर वर्ग की पृष्ठभूमि से आते हैं। हालाँकि जिमी की क्लिफ से अधिक शिक्षा थी। वे एक साथ एक मिठाई स्टॉल चलाने वाले व्यवसाय में हैं। Alison एक अधिक प्रमुख परिवार से आता है और यह शुरू से ही स्पष्ट है कि जिमी इस तथ्य का विरोध करता है। पहला एक्टर अप्रैल में एक रविवार को खुलता है। जिमी और क्लिफ रविवार पत्रों को पढ़ रहे हैं जबकि Alison कमरे के एक कोने में इस्त्री कर रहे हैं। जिमी एक गर्म स्वभाव वाला युवक है और वह क्लिफ और Alison दोनों को उकसाने और उकसाने की कोशिश करता है। वह क्लिफ के श्रमिक वर्ग की पृष्ठभूमि के प्रति विरोधी है और अपनी कम बुद्धि के लिए उसका मज़ाक उड़ाता है। क्लिफ अच्छा स्वभाव है और प्रतिपक्षी लेता है। जिमी ने अपनी शादी से पहले अपने परिवार और अपनी अच्छी खासी ज़िंदगी का मज़ाक उड़ाते हुए अपनी पत्नी Alison को उकसाने का प्रयास किया। जिमी भी इंग्लैंड के शक्तिशाली अतीत के लिए एक उदासीनता प्रदर्शित करता है। वह नोट करता है कि दुनिया ने सुनसान अमेरिकी युग में प्रवेश किया है। एक तथ्य यह है कि वह स्पष्ट रूप से स्वीकार करता है। जिमी के किराए के Alison टायर और शांति के लिए भीख मांगते हैं। इससे जिमी को अपने अपमान में और अधिक बुखार आता है। क्लिफ दोनों के बीच शांति बनाए रखने का प्रयास करता है और इससे दोनों के बीच चंचल हाथापाई होती है। उनकी कुश्ती Alison में खत्म हो गई, जिससे वह नीचे गिर गई। जिमी को इस घटना के लिए खेद है, लेकिन Alison उसे कमरे में छोड़ देती है। जिमी के जाने के बाद Alison ने क्लिफ को बताया कि वह जिमी के बच्चे के साथ गर्भवती है, हालाँकि उसने अभी तक जिमी को नहीं बताया है।
क्लिफ उसे बताने की सलाह देती है, लेकिन जब क्लिफ बाहर निकलता है और जिमी कमरे में फिर से प्रवेश करता है तो दोनों इसके बजाय अंतरंग खेल में गिर जाते हैं। जिमी एक भरवां भालू और Alison एक खिलौना गिलहरी लगाता है। क्लिफ ने Alison को बताया कि उसकी पुरानी दोस्त हेलेना चार्ल्स ने उसे फ़ोन पर बुलाया है। Alison कॉल लेने के लिए निकलती है और इस खबर के साथ लौटती है कि हेलेना यात्रा के लिए रहने के लिए आ रही है। जिमी हेलेना को पसंद नहीं करता है और एक गुस्से में चला जाता है जिसमें वह चाहता है कि Alison को यह जानने के लिए पीड़ित होना चाहिए कि वास्तविक व्यक्ति होने का क्या मतलब है। वह उसे शाप देता है और इच्छा करता है कि उसे मरते हुए देखने के लिए केवल एक बच्चा हो सकता है। दो हफ़्ते बाद, हेलेना आ गई है और Alison ने जिमी के साथ अपने संबंधों पर चर्चा की। वह बताती हैं कि वे कैसे मिले और कैसे अपने छोटे दिनों में वे अपने दोस्त ह्यूग टान्नर के साथ पार्टियों में दुर्घटनाग्रस्त होते थे। जिमी ह्यूग की माँ के लिए एक स्नेह रखता है। हालाँकि ह्यूग के साथ उसका संबंध तब तनावपूर्ण था जब ह्यूग ने दुनिया की यात्रा करना छोड़ दिया और जिमी Alison के साथ रहने लगा। जिमी को पछतावा होता है कि वह छोड़ नहीं सकता था, लेकिन वह अपनी माँ को छोड़ने के लिए ह्यूग पर भी नाराज़ है। हेलेना Alison के क्लिफ के साथ स्नेहपूर्ण संबंध के बारे में पूछती है और Alison उसे बताती है कि वे सख्ती से दोस्त हैं। क्लिफ और जिमी फ्लैट में लौटते हैं और हेलेना उन्हें बताती है कि वह और Alison चर्च के लिए निकल रहे हैं। जिमी एक धार्मिक विरोधी शेखी में चला जाता है और Alison के परिवार का एक बार फिर अपमान करता है। हेलेना क्रोधित हो जाती है और जिमी ने उसे चेहरे पर थप्पड़ मारने की हिम्मत की। उसे चेतावनी दी कि वह उसे थप्पड़ मारेगा। वह उसे बताता है कि कैसे उसने अपने पिता को एक जवान आदमी के रूप में मरते हुए देखा। उनके पिता स्पेनिश गृह युद्ध में घायल हो गए थे और कुछ ही समय बाद मरने के लिए इंग्लैंड लौट आए थे। Alison और हेलेना चर्च के लिए रवाना होने लगते हैं और जिमी को लगता है कि उसकी पत्नी ने उसे धोखा दिया है। जिमी के लिए एक फ़ोन कॉल आता है और वह कमरा छोड़ देता है। हेलेना Alison को बताती है कि उसने Alison के पिता को फ़ोन किया है कि वह उसे लेने आए और उसे इस अपमानजनक घर से दूर ले जाए। Alison भरोसा करती है और कहती है कि वह तब जाएगी जब उसके पिता अगले दिन उसे उठाएँगे। जब जिमी वापस आता है तो वह Alison को बताता है कि ह्यूज की माँ श्रीमती टानर बीमार हो गई है और वह मरने वाली है। जिमी उसे देखने का फैसला करता है और वह मांग करता है कि Alison इस बात का विकल्प बनाए कि वह हेलन के साथ जाए या उसके साथ। Alison चर्च के लिए अपनी चीज़ों को छोड़ देता है और जिमी के बिस्तर पर गिर जाता है। अपनी पत्नी के फैसले से नाराज़ हो जाता है। अगली शाम Alison अपने पिता कर्नल रेडफेरन के साथ पैकिंग और बातचीत कर रही है। कर्नल एक मृदुभाषी व्यक्ति है जो महसूस करता है कि वह जिमी और Alison के बीच मौजूद प्रेम को बिल्कुल नहीं समझता है। वह स्वीकार करता है कि उसके और उसकी पत्नी के कार्यों को आंशिक रूप से उनके विभाजन के लिए दोषी ठहराया जाता है। कर्नल ब्रिटिश सेना में एक अधिकारी था और भारत में सेवा करता था और वह अपने समय के लिए उदासीन था। वह अपनी सेवा को अपने जीवन के कुछ सबसे अच्छे वर्ष मानते हैं। Alison देखती है कि उसके पिता को चोट लगी है, क्योंकि वर्तमान अतीत नहीं है और जिमी को चोट लगी है, क्योंकि उसे लगता है कि वर्तमान केवल अतीत है। Alison ने अपने खिलौना गिलहरी को पैक करना शुरू कर दिया, लेकिन फिर उसने ऐसा नहीं करने का फैसला किया। हेलेना और क्लिफ जल्द ही दृश्य में प्रवेश करते हैं। Alison ने जिमी के लिए एक पत्र छोड़ते हुए बताया कि वह क्यों निकल गया है और वह इसे क्लिफ को देता है। Alison के जाने के बाद क्लिफ नाराज़ हो जाता है और स्थिति के लिए उसे दोषी ठहराते हुए हेलेना को पत्र देता है। जिमी लौटता है। वह हैरान हो जाता है कि वह कर्नल रेडफेरन की कार से लगभग टकरा गया था और जब वह सड़क पर चल रहा था तो क्लिफ ने उसे नहीं देखने का नाटक किया। वह Alison का पत्र पढ़ता है और बहुत क्रोधित हो जाता है। हेलेना उसे बताती है कि Alison गर्भवती है, लेकिन जिमी उसे बताता है कि उसे कोई परवाह नहीं है। उन्होंने हेलेना अपमान है और वह उसे तो थप्पड़, पूरी भावना उसे चुंबन। कई महीने बीत जाते हैं और तीसरा एक जिमी और क्लिफ के साथ एक बार फिर से रविवार के पेपर पढ़ता है, जबकि हेलेना कोने में इस्त्री करती है। जिमी और क्लिफ अभी भी अपने नाराज़ भोज में संलग्न हैं और हेलेना की धार्मिक प्रवृत्ति ने जिमी की सजा का खामियाजा उठाया है। जिमी और क्लिफ संगीत और कॉमेडी शो से दृश्य प्रदर्शन करते हैं, लेकिन जब हेलेना निकल जाती है तो क्लिफ नोट करते हैं कि चीजें यहाँ उनके साथ समान नहीं हैं।
क्लिफ तब जिमी से कहता है कि वह अपार्टमेंट से बाहर जाना चाहता है। जिमी शांति से खबर लेता है और उसे बताता है कि वह एक वफादार दोस्त रहा है और किसी भी महिला की तुलना में अधिक है। जब हेलेना लौटती है तो तीनों बाहर जाने की योजना बनाते हैं। Alison अचानक प्रवेश करती है। Alison और हेलेना बात करते हैं जबकि जिमी कमरे से बाहर निकलता है। वह ज़ोर ज़ोर से अपना बिगुल बजाने लगता है। Alison अपना बच्चा खो चुकी है और बीमार दिख रही है। हेलेना Alison को बताती है कि उसने जो किया है, उसके लिए उसे गुस्सा होना चाहिए। लेकिन Alison केवल अपने बच्चे के खोने से दुखी है। हेलेना जिमी के तुरही बजाने से विचलित करने के लिए प्रेरित है और मांग करती है कि वह कमरे में आए। जब वह वापस आता है तो वह इस तथ्य को याद करता है कि Alison ने बच्चे को खो दिया है लेकिन इसे बंद कर देती है। हेलेना तब जिमी और Alison को बताती है कि उसकी नैतिकता सही और गलत की भावना कम नहीं हुई है और वह जानती है कि उसे छोड़ देना चाहिए। Alison ने उसे छोड़ने के लिए उसे मनाने का प्रयास किया, यह बताते हुए कि जिमी अकेला रह जाएगा यदि वह छोड़ देती है। जब हेलेना निकल जाती है तो जिमी एक बार फिर से क्रोधित हो जाता है। लेकिन Alison उसे बताती है कि वह अब उस भावनात्मक और शारीरिक पीड़ा से गुजरी है जिसे वह हमेशा महसूस करना चाहती थी। उसे पता चलता है कि वह बहुत पीड़ित हो गई है। उसकी तरह हो गई है और नरम और उसके प्रति अधिक कोमल हो गई है। यह नाटक जिमी और Alison के गले लगने के साथ समाप्त होता है। एक बार फिर से उनके भालू और गिलहरी का खेल खेला जाता है। सारांश का अंत। धन्यवाद।